गोचर वशात राशि में आए गुरु से श्री राम वनवास गए। तृतीय में गुरु से बलि पाताल गए। चतुर्थ के गुरु से हरिश्चंद्र के सत्य की परीक्षा हुई। षष्ठ के गुरु से द्रौपदी का वस्त्र हरण हुआ। आठवें गुरु से रावण का नाश हुआ। दसवें गुरु से दुर्योधन और बारहवें से पांडु की मृत्यु हुई। द्वितीय में गुरु से भीष्म पितामह राज्याधिकार से वंचित रहे। श्री दशरथ के पंचम में गुरु से पुत्र वियोग हुआ। अज राजा के सप्तम में गुरु से पत्नी वियोग हुआ। विश्वामित्र के नवम में गुरु से अभक्षय भक्षण किया और नल के लाभस्थ में गुरु से राज्य नष्ट, वनवास, पत्नी वियोग और सर्पदंश अशुभ फल प्राप्त हुए। ऐसी ही है बृहस्पति देव की माया। नमस्कार सभी देश विदेश में देखते हुए दर्शकों को। मैं हूँ मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में और आशा करता हूँ कि आप इस एपिसोड को अंत तक देखेंगे, इसका पूरा लाभ उठाएँगे। बारह ही राशियों पर चर्चा करके मैं आपको आने वाले समय की पूर्ण जानकारी दूँगा। यह समझिए कि 9 अक्टूबर 2024 तक यह समय आपको क्या फायदा देगा, क्योंकि 9 अक्टूबर को ये वक्री हो बैठेंगे, यानी कि उल्टी चाल चलना शुरू करेंगे बृहस्पति देव। तो उस समय तक फायदा होगा या नुकसान होगा, पारिवारिक जीवन में खुशियाँ भरेगी या कलेश का वातावरण बनेगा, आपके व्यवसाय में तेजी देखने को मिलेगी या मंदी का दौर होगा, नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, नई नौकरी के प्रयास जब कर रहे हैं तो कब करें और कैसे करें। बस आप सभी से इतनी सी विनती करूँगा कि अगर इस एपिसोड को आप देख रहे हैं तो इसको बनाने में बहुत मेहनत लगी है मेरी और मेरी टीम की, और इस मेहनत को अगर आप पसंद करते हैं, इस चैनल पर आप अभी आए हैं और इस एपिसोड को देख करके अगर आपको लगता है कि हाँ मेहनत हुई है और इससे आपको कुछ फायदा हुआ है, आपके जीवन में आने वाले कल को लेकर के आप सतर्क हो पाए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और हमारा हौसला अफजाई अवश्य कीजिएगा। बात करते हैं बृहस्पति देव की, जिनको कि देवगुरु बृहस्पति कहा जाता है। महाभारत के अनुसार बृहस्पति महर्षि अंगीरा के पुत्र हैं। पौराणिक शास्त्रों के बृहस्पति ग्रह ब्रह्मा जी का भी प्रतिनिधित्व करते हैं। अब शास्त्रों में गुरु को शील और धर्म का अवतार माना गया है और गुरु को वैदिक ज्योतिष में आकाश का तत्व माना गया है, ये कहा जाए आकाश तत्व है। इसका गुण विशालता, विकास, व्यक्ति की कुंडली और जीवन में विस्तार का संकेत देता है। गुरु जो है वो पिछले जन्मों के कर्म, धर्म, दर्शन, ज्ञान और संतानों से संबंधित विषयों के संतुलन यानी कि बैलेंस को रिप्रेजेंट करते हैं।
शिक्षण और शिक्षा ज्ञान के प्रसार से संबंध है। जिनकी कुंडली में बृहस्पति उच्च होते हैं वो मनुष्य जीवन की प्रगति के साथ-साथ कुछ मोटे या फिर वसायुक्त होते जाते हैं, पर उनका साम्राज्य और समृद्धि दोनों ही बढ़ती चली जाती है। डायबिटीज अगर आप बात करते हैं तो इसका सीधा संबंध कुंडली के बृहस्पति से माना जाता है। पारंपरिक हिंदू ज्योतिष के अनुसार गुरु की पूजा आराधना पेट को प्रभावित करने वाली बीमारियों से छुटकारा दिलाती है और पापों का शमन भी करती है। अब यहां पर बृहस्पति पर आगे हम बात करें उससे पहले बृहस्पति की जो बेसिक्स हैं, देवगुरु बृहस्पति की जो बेसिक हैं एस्ट्रोलॉजी के, वो आपको समझने होंगे। कर्क राशि में बृहस्पति उच्च के होते हैं, मकर राशि में नीच राशि में माने जाते हैं, धनु और मीन राशि के स्वामी हैं। सूर्य, चंद्रमा और मंगल के साथ में इनकी मित्रता है तो शुक्र और बुध के साथ में परम शत्रुता है। राहु, केतु और शनि के साथ में ये तटस्थ संबंध रखते हैं। बृहस्पति जब गोचर करते हैं तो जिन भावों पर भी बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है वहां अमृत के समान शुभ दृष्टि डालते हैं। कहा जाता है कि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि में अमृत है, यानी कि जहां देखते हैं भला करते हैं। अब ऐसा अगर हो तो व्यक्ति को शुभ परिणाम प्राप्त होंगे, यानी कि आपकी कुंडली में जहां पे भी बृहस्पति बैठे हैं वहां से उनकी जो दृष्टि है फिफ्थ, सेवेंथ और नाइन्थ, यानी कि पंचम, सप्तम और नवम दृष्टि, ये जब वो आपको देखने को मिलेगी कुंडली में, तो जहां पर उनकी दृष्टि है वहां पर शुभ परिणाम देखने को जरूर मिलेंगे। शनि के बाद में दूसरे ऐसे ग्रह हैं जो बड़ी धीमी चाल चलते हैं, यानी कि लगभग तेरह महीने इनको लगते हैं एक राशि के भ्रमण करने में। चलिए अब यहां पर समय को समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि समय को लेकर के चाहे इंटरनेट पे चले जाइए, यूट्यूब पे आ जाइए, कहीं पे भी जाइए, कंफ्यूजन बहुत ज्यादा फैला दिया गया है। यह कहा जाए कि हर इंसान अपने अनुसार जो डेट मन में आ रही है उसके बारे में वो कह रहा है। सबसे पहले आपको समझना जरूरी है कि एक मई 2024 को वृषभ राशि में प्रवेश किए, उसके बाद में सात मई को अस्त हुए, जैसे कि बृहस्पति तारा अस्त कहा जाता है, गुरु तारा अस्त कहा जाता है, गुरु अस्त कहा जाता है, अनेकों नाम से पुकारा जाता है। फिर एक जून को उदित होंगे वृषभ राशि में और नौ अक्टूबर 2024 को वक्री अवस्था में वृषभ राशि में अपनी उल्टी चाल चलेंगे, जो वापस से मार्गी होने की बात जब होगी, या ये कहा जाए वापस सीधी चाल, चार फरवरी 2025 को देखने को मिलेगी। अब बृहस्पति को शुभ और वृद्धि कारक ग्रह कहा जाता है। जिन जिन भावों पर बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है, अपनी शुभ दृष्टि से उन भावों की ओर उनसे संबंधित फलों की वृद्धि करते हैं। देवगुरु बृहस्पति का वृषभ राशि में होना, ये गोचर जो है आप पर क्या प्रभाव डालेगा, इस पर ही हम चर्चा कर रहे हैं। यहां पर इस बात का ध्यान दीजिएगा कि जो मैं सारे प्रेडिक्शन करने वाला हूं आज के दिन, ये राशि पर है, चंद्र राशि पर है, आपके मून साइन पर बेस्ड है। तो इसके लिए कोई भी कंफ्यूजन हो तो उसे हटा दीजिए।
सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं प्रथम राशि से, यानी कि मेष राशि से। देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लैनेट कहे जा सकते हैं, ग्रह माने जाते हैं, क्योंकि आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं। जीवन में भाग्य अगर मजबूत हो, प्रबल हो, तो हर क्षेत्र में संघर्ष मिट जाता है। अब नवम भाव के साथ साथ में यह आपके द्वादश भाव के भी स्वामी हैं और वृषभ राशि में गुरु गोचर होने से आपके ऊपर विशेष प्रभाव पड़ने वाला है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जो कि आपके नवम भाव के स्वामी हैं, वो अपनी गोचर अवस्था में आपके द्वितीय भाव में जाकर के धन योग निर्मित करेंगे और इससे उत्तम आर्थिक लाभ की प्राप्ति होगी। बैंक बैलेंस बढ़ेगा, धन संचित करने में बड़ी आसानी होगी, वाणी में गंभीरता आएगी, अच्छी बातें करना शुरू करेंगे और लोग आपकी बातों को बड़े ही सीरियसली लेंगे। अभी पिछले कुछ समय से अगर ये कहा जाए, एक महीने से जो आप देख रहे थे कोई एडवाइस देते हैं तो एडवाइस पूरी नहीं हो पा रही, सामने वाला आपकी बातों को बड़ा हल्के में लेता था, पर अब आपकी एडवाइस से उसका काम होना शुरू करेगा, फायदा मिलना शुरू करेगा और इसके कारण बड़े ही प्यार से सुनेगा भी और आपकी बात को समझेगा भी और आपको सम्मान भी देगा। ये स्थिति जो है ये पारिवारिक सदस्यों से आपको जोड़ करके रखने वाली है। आप कोई भी पैतृक व्यवसाय करते हैं, यानी कि मान लीजिए कि फैमिली बिजनेस आपके पास में है, तो ये जो ट्रांजिशन है इसका बहुत ही शानदार लाभ, जबरदस्त लाभ आपको अपने व्यापार में देखने को मिलेगा। परिवार के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनसे भी आपको सुख और आशीर्वाद की प्राप्ति हो जाएगी। अब यहां पर दूसरे भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर परिवार में किसी शुभ समाचार की प्राप्ति भी करवाएगा। परिवार में किसी का विवाह होना, संतान का विवाह होना या फिर संतान जन्म लेना, इनसे भी घर की खुशियां जो हैं वो बढ़ने वाली हैं। अब सेकेंड हाउस, जिसे हम द्वितीय भाव कहते हैं, तो द्वितीय भाव में बैठ करके देवगुरु बृहस्पति सिक्स्थ हाउस यानी कि छठे भाव, आठवें भाव और दसवें भाव को देखेंगे। कहा जाता है कि इनकी दृष्टि में अमृत है, तो छठे भाव पर देवगुरु की दृष्टि जो है आपके पास अच्छा धन लाभ होने की वजह से आप अपने पुराने कर्ज या तो फिर बैंक लोन को चुकाने में सफल होंगे। कर्ज का दबाव कम कर पाएंगे, विरोधी भी शांत हो जाएंगे और आपके साथ में अपने आप ही हाथ मिलाने की कोशिश करेंगे या फिर माफी मांग करके आपके साथ में मिलने की कोशिश करेंगे। पढ़ाई की बात की जाए, शिक्षा की बात की जाए, तो यहां पे भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स अब आपको देखने को मिलेंगे। ससुराल पक्ष से आपके संबंध बेहतर होते चले जाएंगे और जीवन साथी और आप दोनों के परिवारों के बीच में सामंजस्य आपको देखने को जरूर मिलेगा। प्रेम की भावना बढ़ेगी, रिस्पेक्ट बढ़ेगी।
दशम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि, इसके कारण कैरियर में शानदार सफलता देखने को मिलेगी। अपनी जो वर्किंग कैपेबिलिटी है, आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है अपने सब्जेक्ट को लेकर, अपने काम को लेकर के, ये आपकी हर प्रॉब्लम से आपको बाहर निकालने में कामयाब होगी। जब भी बृहस्पति वक्री अवस्था में रहेंगे, यानी कि जब 9 अक्टूबर की हम बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर जाकर के ये जो आपके लिए सिचुएशन बनेगी वो धन संचय करने में कुछ ज्यादा आपको कोशिश करनी पड़ सकती है, यानी कि पैसे बचाने की कोशिश जो है वो ज्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि सामने खर्च इस तरीके से होंगे। सदस्यों को बांधे रखने की चुनौती जो है वो आपके सामने आएगी और कुछ भी कहेंगे उसका गलत मतलब निकाला जा सकता है। इन समस्याओं का समाधान क्या है वो इस एपिसोड के अंत में मैंने आपको बताया। ये जो उपाय मैं आपको बताऊँगा इस एपिसोड के अंत में, ध्यान दीजिएगा। बेहतर को बेहतरीन बनाना और खराब को कुछ ठीक करना, उसमें आपकी सहायता के लिए है। तो इस एपिसोड के जब अंत में आप जाएँगे तो आपको उपाय देखने को मिलेंगे, तो वो जरूर देखिएगा। फिर बात करते हैं दूसरी राशि की, यानी कि वृषभ राशि की। देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि के लिए अष्टम भाव और एकादश भाव के स्वामी हैं। अपने इस गोचर काल में देवगुरु बृहस्पति आपके फर्स्ट हाउस में यानी कि राशि भाव में ही आ जाएँगे। अब ऐसा करने से यह गोचर आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा बड़ा इफेक्टिव सिद्ध होने वाला है। दो अकारक भावों के स्वामी होने के कारण देवगुरु बृहस्पति शुक्र की राशि में अधिक अनुकूल परिणाम नहीं देता है, तो इस कारण अष्टम भाव के स्वामी का आपकी राशि में गोचर करना गुप्त विद्याएँ और गुप्त ज्ञान प्रदान करने में मदद करेगा। चाहे ज्योतिष की बात कीजिए, रिसर्च की बात कीजिए, टैरो कार्ड रीडिंग की बात कीजिए, प्राणिक हीलिंग की बात कीजिए, ये जो गुप्त विद्याएँ हैं यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग देखने को मिलेगी और वहीं पे अपनी काबिलियत जो है उसको प्रूव करने का मौका मिलेगा। ऐसे ही समय में दान, धर्म, तंत्र, मंत्र, इन जैसे कार्य भी आप कर पाएँगे और बड़ी आसानी से यहां पे सफलता मिल जाएगी। एकादश भाव के स्वामी का आपकी राशि में आना यह आर्थिक लाभ के योग बनाएगा। धन प्राप्त करने की दिशा में अगर आप प्रयास करते हैं, जहाँ पे आप काम करते हैं या फिर कुछ बेहतर करना चाहते हैं, उस तरफ अगर अपने एफर्ट्स को बढ़ा दोगे तो जितना हो सकेगा उतनी कोशिश से आपको फायदा मिल सकता है। आपकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। लेकिन यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है कि इन भावों के स्वामी का आपकी राशि में होना आपके स्वास्थ्य के लिए ज्यादा अच्छा साबित नहीं होगा। उधर रोग कहा जाए, मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड कोई ना कोई समस्या कही जाए, गंभीर समस्या बता रहा हूँ, तो ये गंभीर समस्या उभर करके आ सकती है।
अब देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव पर दृष्टि डालेंगे, जहां पर केतु विराजमान है। ये संतान के लिए तो अच्छा साबित हो जाएगा, तो संस्कार भी उनके देखने को मिलेंगे, उनके काम के अंदर उनको उन्नति भी देखने को मिलेगी, तो संतान से रिलेटेड समस्याओं से तो फायदा यहां पे हो जाएगा। अब बृहस्पति की ही कृपा से प्रेम विवाह भी इस साल में संभव हो पाएगा। यह स्थिति बृहस्पति आपके सप्तम भाव को भी पूर्ण सप्तम दृष्टि से देखेंगे, जिससे कि वैवाहिक जीवन में जो समस्याएं चल रही थी, मनमुटाव था, बहसबाजी थी, तो वो काफी हद तक कम हो जाएगी, या ये कहें कि मिट ही जाएगी। शनि की दृष्टि भी आपके सप्तम भाव पर होगी, लेकिन उन चुनौतियों को दूर करने से, या ये कहा जाए ये बृहस्पति जो है ये एक बहुत ही अहम भूमिका निभाने वाला है आपके वैवाहिक जीवन में। जो शनि की दृष्टि से यहां पे परेशानियां उत्पन्न होने वाली थी, उससे आपको बाहर निकालने का काम बृहस्पति देव कर देंगे। अब बृहस्पति की नवम दृष्टि नवम भाव पर यानी कि भाग्य भाव पर होने से धर्म कर्म के लिए ये तीर्थ स्थान लेकर के आपको जाएगा। परिवार के साथ में या कभी अकेले भी शुभ और तीर्थ स्थानों पर दर्शन करने का आपको मौका प्राप्त हो पाएगा। इससे संतुष्टि भी मिलेगी, सेटिस्फैक्शन भी होगा, एक सेंस ऑफ स्पिरिचुअलिटी जो है वो आपके अंदर उभरती नजर आएगी। पूजा पाठ कहें या फिर ये कहें कि बहुत ही ज्यादा आध्यात्मिक होकर के दान पुण्य की कोशिश अगर आप करोगे तो ये आपके लिए नुकसानदायक सिद्ध हो सकता है कि काम को छोड़ करके भक्ति भाव में लीन हो बैठे हैं, तो इस कारण से जो कमाया जा रहा है वो सभी खर्च कर बैठेंगे, जिसके कारण फाइनेंशियल प्रॉब्लम फिर उत्पन्न हो सकती है। जब बृहस्पति वक्री अवस्था में आएंगे, यानी कि 9 अक्टूबर को जब होगा ये, तब अपने वैवाहिक जीवन में कुछ तनाव का सामना करना पड़ेगा वापस से। धन को लेकर के आप और आपके जीवन साथी के बीच में कुछ कहासुनी भी हो सकती है। कमाई को लेकर स्ट्रेस बढ़ सकता है और जीवन में ससुराल पक्ष के लोगों का हस्तक्षेप ज्यादा देखने को मिलेगा, जो कि और ज्यादा परेशानी डालने वाला काम कहें या फिर ये कहें कि आग में घी डालने वाला काम कर बैठेगा। अब संतान पक्ष को लेकर के 9 अक्टूबर के पश्चात थोड़ा चिंतित होना शुरू कर देंगे। लंबी यात्राएं आप सोचेंगे जरूर, पर करने पर अगर ये देखा जाए कि कोई फॉरेन ट्रैवल करना चाहते हैं या फिर सिर्फ हस्बैंड वाइफ आप दोनों मिलकर के कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं, तो समस्याएं जो हैं वो घेर सकती हैं, तो इसके लिए सावधान आपको रहना होगा। अब जो नेगेटिव इफेक्ट है इसके लिए क्या किया जाए, इस एपिसोड के अंत में आपको उपाय बताया हूं, ध्यान से सुनिएगा और इन उपाय को कीजिएगा जरूर।
फिर बात करते हैं मिथुन राशि की, यानी कि तीसरी राशि। तो बृहस्पति महाराज आपकी मिथुन राशि के लिए सेवेंथ और टेंथ हाउस के स्वामी हैं। महत्वपूर्ण ग्रह इस वजह से बनते हैं कि ये इस समय में द्वादश भाव में प्रवेश करने वाले हैं। अब देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर के प्रभाव से मुख्य रूप से आपका द्वादश भाव प्रभावित होगा, जिसके रिजल्ट अगर आप देखें तो खर्चों में वृद्धि देखने को मिलेगी। ऐसे समय में धार्मिक और अच्छे कामों पे खर्च जरूर होंगे, पर समाज में मान सम्मान प्राप्त करने के लिए जो खर्च किया जा रहा है, जो सेटिस्फैक्शन के लिए आप खर्च कर रहे हैं, वो बाद में जाकर के खर्च जो है ये कुछ ज्यादा ही बढ़ जाएंगे, ये हैंडल नहीं हो पाएंगे, ये कहा जाए कंट्रोल नहीं हो पाएंगे। आर्थिक बोझ जो है वो बनना शुरू कर सकता है। बृहस्पति एक वृद्धि कारक ग्रह कहे जाते हैं। ये कहा जाता है कि जहां पे बैठते हैं वहां पे उस चीज को बढ़ावा देते हैं। इस कारण खर्चों को बढ़ाने का काम वो करेंगे ट्वेल्थ हाउस में बैठ करके। और यहां स्थिति जो है ये बृहस्पति महाराज अपनी पंचम दृष्टि से, यानी कि फिफ्थ जो उनकी दृष्टि है, उससे आपके फोर्थ हाउस को देखेंगे, सप्तम दृष्टि से आपके सिक्स्थ हाउस को देखेंगे, नवम दृष्टि से आपके अष्टम भाव को देखेंगे। अब बृहस्पति की दृष्टि चतुर्थ भाव पर होने से अपनी सुख प्राप्ति के लिए आप खर्च ज्यादा करेंगे, या ये कहा जाए आपकी कोई इच्छा थी, दबी इच्छा थी, उसको पूरा करना चाहते हैं कैसे भी करके, तो लोन लेकर के कुछ भी करके आप वो खरीदने की कोशिश इस समय में कर सकते हैं और ये प्रॉब्लमैटिक सिद्ध होगा। फिर घरेलू खर्च जो है उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। माता जी के स्वास्थ्य के अंदर सुधार इस समय में फिर भी संभव होगा। अब बृहस्पति महाराज की कृपा से जो धार्मिक प्रवृत्ति है वो आपकी बढ़नी शुरू कर सकती है। घर में भी शुभ कार्य इस समय में काम आ सकते हैं। ये कहा जाए कि शुभ कार्य होते हैं, मांगलिक कार्य जो होते हैं, उसकी कहीं ना कहीं पे घर में प्लानिंग जरूर देखने को मिलेगी। घर की आवश्यकताओं के ऊपर आप ज्यादा ध्यान देंगे, उनको पूरा करेंगे। फिर बृहस्पति की दृष्टि षष्ठ भाव पर यानी कि सिक्स्थ हाउस पर होने से विरोधियों से विनम्र व्यवहार करेंगे, जिससे आपके वो कहा जाए कि भक्त बन बैठते हैं। कहीं शत्रु ऐसे भी होते हैं कि उनके साथ में प्यार से अगर बात की जाए तो शत्रुता भूल जाते हैं, तो यहीं पे यही चीज देखने को मिलेगी कि मुरीद बन बैठे। नौकरी में भी स्थिति अच्छी होने के कारण जो भी चैलेंजेस आपको देखने को मिल रहे थे, खासतौर पे अभी जो आप चैलेंजेस पिछले एक महीने से देखे हैं, ये चैलेंजेस अपने आप ही दूर हो जाएंगे। कर्ज में भी कमी आने लगेगी। और बृहस्पति महाराज की जो नवम दृष्टि है जो आपके एट्थ हाउस पे है, अब इसके कारण धार्मिक गतिविधियां और ज्योतिष जैसे विषय में आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा। ये कहा जाए रिसर्च करना शुरू कर दो, ये यहां पे देखने को मिल सकता है। यंगस्टर्स खास तौर पे जो है, आप ज्योतिष की फील्ड के अंदर रिसर्च करने की कोशिश इस समय में बृहस्पति देव के कारण ज्यादा करेंगे।
आपको इस गोचर के प्रभाव से अपने बिजनेस में और नौकरी में दोनों ही कारण से यहां फॉरेन ट्रैवल करने का मौका भी मिल सकता है। जीवन साथी और आपके बीच में वैवाहिक संबंध की अगर बात की जाए तो ऐसे समय में रोमांस कहा जाए वो ज्यादा बढ़ेगा। ये कहा जाए कि बेटर अंडरस्टैंडिंग दोनों में डेवलप होती हुई नजर आने वाली है। फिर बात करते हैं कर्क राशि की। तो देवगुरु बृहस्पति का यह वृषभ राशि में होना, ये गोचर जो है आपके लिए एकादश भाव में होने वाला है, यानी कि इलेवेंथ हाउस में होगा। अब बृहस्पति आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह क्यों कहे जाते हैं? षष्ठ भाव के स्वामी होने के साथ साथ में आपके भाग्य स्थान यानी कि नाइन्थ हाउस के स्वामी भी हैं। नवम भाव के स्वामी का एकादश भाव में जाना यह भाग्य में वृद्धि करने वाला साबित होता है। अब इस बात को समझने की जरूरत है, क्योंकि एस्ट्रोलॉजिकली मैं आपको ये प्रिंसिपल समझाने की बात कर रहा हूं कि आपके लिए आपकी कुंडली जब आप देखेंगे तो कौन से ग्रह इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। तो अब ऐसे समय में देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर के कारण आप यहां पे देखेंगे कि महत्वाकांक्षाएं जो हैं वो बढ़ रही हैं और ये अपने जो गोल्स आपने बनाए थे, अपनी जो आप एस्पायर कर रहे थे कोई चीज को पाने के लिए, तो उसमें जो प्रॉब्लम्स आ रही थी वो अब दूर होनी शुरू करेंगी, भाग्य का साथ मिल जाएगा। ऐसे समय में बिजनेस से रिलेटेड प्लानिंग्स जोरों शोरों से चलेगी। अगर हायर एजुकेशन की बात की जाए तो इस समय में हायर एजुकेशन प्राप्त करने के लिए जो एग्जाम दे रहे थे, सिलेक्शन नहीं हो पा रहा था, प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा आ रही थी, कंपटीशन फाइट कर रहे थे पर उसमें आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, ये अनेकों जो परेशानियां आप लेकर के बैठे थे, अब ये परेशानियां दूर होने वाली हैं। देवगुरु बृहस्पति आपके जीवन के बहुत सारे जो सेक्टर्स कहे जा सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं लाइफ के, वहां पे पॉजिटिविटी देने वाले हैं। आमदनी में भी इस समय में शानदार बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। जो वर्क स्पेस की बात करें, वहां पे अपना नेम और फेम की बात कहें या फिर अपना दबदबा बढ़ाने की बात कहें, वो वहां पे आपको अपनी वर्क स्पेस में जरूर देखने को मिलने वाला है। अब ऐसे समय में सम्मान की प्राप्ति कहें वो भी पॉसिबल है। वरिष्ठ अधिकारी या सीनियर्स की यहां पे 100% फेवर आपको मिलने वाला है। काफी आपके काम जहां पे सीनियर्स नाराजगी जताते थे, आपको काम पूरा होने नहीं देते थे या फिर आपके काम में बीच में अड़ंगे डालते थे, वो अब इस समय में हट जाएगा। ये कहें कि कहीं ना कहीं से डिसिप्लिनरी एक्शन आपके सीनियर्स के ऊपर लेने की बात हो गई है, तो उस कारण से अब आपका पूरा समर्थन करते हुए नजर आएंगे।
ऐसे समय में नौकरी में अपनी जड़ें अगर आप जमाना चाहते थे, नई जॉब है, लोगों से सपोर्ट नहीं मिल रहा था, शिकायत थी, ये शिकायत इस समय में मिट सकती है। ऐसे समय में बिजनेस से रिलेटेड कोई यात्रा संभव हो पाएगी। बृहस्पति महाराज की कृपा कही जाए या ईश्वर की कृपा कही जाए, तृतीय भाव, पंचम भाव और सप्तम भाव को पूर्ण दृष्टि ये देने वाले हैं, जिसके कारण अब तृतीय भाव की हम बात करते हैं तो दृष्टि यहां पर बृहस्पति की पड़ने के कारण भाई बहनों से आपके संबंध जो है वो मधुर हो जाएंगे, उनसे सपोर्ट मिल जाएगा। फाइनेंशियल एड की बात कहो, इमोशनल सपोर्ट की बात कहो, वो इस समय में देखने को मिलेगा। उनसे कोई समस्याएं चल रही थी, प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम थी, तो वो हट जाएंगी। ये उन्नति की राह पर लेकर के जाने का समय होगा। मित्र और कलीग्स, इन दोनों के साथ में भी आप यहां पे देखेंगे कि आपके रिश्ते जो हैं वो काफी ज्यादा बेहतर बन रहे हैं। इनके साथ में फ्रेंडलीनेस आपकी बन रही है। जो आपको सपोर्ट मिलना चाहिए वो इन लोगों से सपोर्ट मिलना शुरू कर रहा है। चारों तरफ से अगर देखा जाए तो लाभ ही लाभ है, फायदा ही फायदा है। अपनी किसी भी इंटरेस्टेड फील्ड में, यह कहा जाए जहां पे भी आप रुचि रखते हैं, बाहर निकल करके उससे कोशिश कीजिए पैसा कमाने की। मैं कहता हूं अगर आर्टिस्ट हो, पेंट करते हो तो पेंट कर करके घर के अंदर रखे हुए हो, एग्जीबिशन कीजिए, ऑनलाइन उसको बेचने की कोशिश कीजिए, उससे पैसा कमाना आसान होगा। जो भी आपकी इंटरेस्ट वाली फील्ड है, इस समय में अपने पैशन को फॉलो करके पैसा उससे जोड़ने की क्षमता आप में आ जाएगी। चाहे लव रिलेशनशिप की बात की जाए तो बहुत ही ज्यादा ये आपके लिए इस समय में फेवरेबल, फेवरेबल रहने वाला है। ये कहा जाए कि लव मैरिज की बात की जाए तो उसका भी मौका इस समय में आपको देखने को मिल जाएगा। जिनसे प्यार करते हैं उनके साथ में बात अगर आप सामने रखें शादी की खास तौर पे, तो वहां पे मना नहीं वो कर पाएंगे। तो ये आपके लिए फेवरेबल स्थिति बहुत अच्छी बनने वाली है। पर इस बात का ध्यान दीजिएगा कि ऐसी बात सामने रखें उससे पहले एक बार दोनों की ही कुंडली मैच जरूर करवा लीजिएगा, जिसे हम कुंडली मिलान कहते हैं, वो जरूर करा लीजिएगा। फिर ऐसे समय में स्टूडेंट्स की बात कर लेते हैं। ये गोचर आपके लिए भी बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल, फेवरेबल रहने वाला है। ऐसा क्यों? स्टडी से रिलेटेड इस समय में जो रिजल्ट्स थे वो आपके बहुत शानदार आने वाले हैं। ये कहा जाए टेंथ और ट्वेल्थ के जो एग्जाम्स के रिजल्ट्स आ रहे हैं वो आपके लिए बहुत अच्छे होंगे। कोई कंपटीशन एग्जाम फाइट कर रहे हैं तो वहां पे भी इस समय में फेवर आपको बहुत ज्यादा रहेगा, या ये कहा जाए लक का सपोर्ट जो है वो भयंकर रहने वाला है। अगर कोई भी मैरिड कपल है तो आपको भी इस समय में ये खुशी की मिल सकती है, या ये कहा जाए ये खुशी का अनुभव हो सकता है कि संतान का जन्म हो, उसकी खबर, ये कहा जाए कि कंसीवमेंट की खबर आप तक पहुंचे, तो वो इस समय में देखने को मिलेगा। अगर आप पहले से ही संतान वाले हैं, ये मान लेते हैं कि आपके पास में पहले ही संतान है, फर्स्ट चाइल्ड नहीं है, तो ऐसे समय में जो एग्जिस्टिंग चाइल्ड है उससे इस समय में सुख की प्राप्ति हो सकती है। वैवाहिक जीवन में भी काफी ज्यादा मधुरता देखने को मिलेगी। जीवन साथी के बीच और आपके साथ में सामंजस्य इस समय में ज्यादा देखने को मिलेगा। व्यापार की अगर बात करें, बिजनेस की बात करें, तो वहां पे बड़ी आसानी से इस समय में आपको सफलता मिल जाएगी। व्यवसाय में वृद्धि होने के इस समय में ये कह सकता हूं कि बहुत ज्यादा या बहुत स्ट्रांग प्रोबेबिलिटी इस समय में आपको कहूंगा। जब भी देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में जाएंगे, यानी कि 9 अक्टूबर को जब ये होगा, तब धार्मिक कामों से ज्यादा धन की ओर आपका मन लगेगा। और उस समय में यह कहा जाए कि पैसों का ढेर लगा दो सामने, तो गलत नहीं होगा। चलिए अब बात करते हैं सिंह राशि की। तो देवगुरु बृहस्पति सिंह राशि के जातकों के लिए पंचम भाव और अष्टम भाव के स्वामी हैं। त्रिकोण भाव के स्वामी होने के कारण ये आपके लिए एक शुभ ग्रह हैं। आपके राशि स्वामी सूर्य देव के परम मित्र भी हैं। इसलिए देवगुरु बृहस्पति का ये गोचर आपके लिए विशेष परिणाम देने वाला साबित होगा। ऐसा क्यों? तो बृहस्पति महाराज का ये जो गोचर है आपकी राशि से दशम भाव में होगा। इस गोचर के प्रभाव से आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल सबसे बेहतर तरीके से कर पाएंगे। अपने काम के अंदर जब आप बुद्धि लगाएंगे, जो चतुराई है वो लगाएंगे, तो उसका परिणाम जो है वो आपको बहुत ही ज्यादा शानदार देखने को मिलेगा। अष्टम भाव के स्वामी का दशम भाव में जाना कार्य क्षेत्र में उठापटक का संकेत देगा। पर इस दौरान आप नौकरी में बदलाव के बारे में भी बहुत ज्यादा सोचते नजर आने वाले हैं। अगर पहले से ही अपने आवेदन किया हुआ है या एप्लीकेशन डाल रखी है, रेजिग्नेशन डाल दिया है, तो इस गोचर अवधि में एक दूसरी नौकरी मिलने के बहुत ज्यादा स्ट्रांग चांसेस देखने को मिलेंगे। यह गोचर आपको ये समझाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ये समझाता है कि कार्य क्षेत्र में किसी भी प्रकार के अहंकार से दूरी बनाए रखनी है। अक्सर होता है कि I am the only one, I am the boss, मुझे सब मालूम है, मुझसे सीखो, मेरे जैसे काम करना सीखो। ये जो ईगो है, हर किसी पे हावी होने की जो आदत है, ये इस समय में मुसीबत में डाल सकती है। और सिंह राशि वाले हो, समझते हो, तो इस बात का ध्यान ज्यादा रखिएगा कि ये जो ईगो वाली बात है, या ये कहा जाए कि मैं सबसे बेहतर हूं, दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश मत कीजिएगा।
आपका अनुभव बहुत अच्छा है और लोग इस कारण से आपको अप्रिशिएट भी करते हैं कि नहीं काम अच्छे से होता है, पर इस बात को अपने दिमाग पर बैठने मत देना। कहते हैं ना कि दिमाग चढ़ा लिया है किसी ने, चने के झाड़ पे चढ़ा दिया, आप चढ़ गए और उसके बाद में खुद का परेशान या खुद को किसी भी तरीके से आपने परेशान करना शुरू कर दिया, तो इससे आपको बच के रहना है। ऐसे समय में सीनियर्स की बात कही जाए, पिताजी की बात कही जाए, तो इनसे फेवर मिलना, सम्मान की प्राप्ति होना, अपने काम के अंदर एक बेहतर एनवायरनमेंट क्रिएट करना, ये सभी देखने को मिलेगा। अगर नौकरी का प्रयास करें तो बड़ी आसानी से इस समय में नौकरी मिल सकती है। अब गुरु दशम भाव में विराजमान होकर के द्वितीय भाव, आपके चतुर्थ भाव और आपके षष्ठ भाव यानी कि सेकेंड हाउस, फोर्थ हाउस और सिक्स्थ हाउस, इन तीनों पर ही दृष्टिपात करेंगे। दूसरे भाव पर देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टि है ये वाणी में मधुरता बढ़ाएगी, आपको सोच समझ करके बोलने पर ज्यादा बेहतर परिणाम दिलवाएगी। या ये कहा जाए कि अच्छे से सोच करके जब बोलोगे, मिठास के साथ में बोलोगे, तो काम बड़ी आसानी से हो जाएंगे। इसके बाद में गुप्त धन की प्राप्ति, पेरेंटल प्रॉपर्टी की प्राप्ति, किसी प्रकार की विरासत मिलना, अचानक से यहां गेन मिल जाना, ये कहा जाए अचानक से धन लाभ मिलना, इन सभी के योग बन रहे हैं। फिर बात करते हैं फैमिली ओरिएंटेड लाइफ की, तो पारिवारिक मामलों में भी अब बढ़ चढ़ करके आप अपना योगदान देंगे, लोगों की नजरों में बने रहने की कोशिश ज्यादा करेंगे। चतुर्थ भाव पर बृहस्पति महाराज की दृष्टि होने के कारण पारिवारिक जीवन में सुख जरूर मिलेगा, घर में शांति का माहौल भी देखने को मिलेगा। और बृहस्पति महाराज आपकी माताजी के स्वास्थ्य में आ रही समस्याओं को दूर करने में सफल सिद्ध होंगे। इससे माताजी का स्वास्थ्य जो है वो बेहतर से बेहतरीन बना रहेगा। अब उन्हें किसी भी परेशानी का सामना इस समय में अगर करना है तो उसके लिए हिम्मत मिल जाएगी, क्योंकि आप उनके पीछे खड़े हैं। अब इस दौरान आप कोई भी अच्छी प्रॉपर्टी खरीदने की कोशिश कर रहे हैं तो आगे बढ़ जाइए। मैं कहता हूं कि नेकी और पूछ पूछ क्यों, अच्छा काम करने जा रहे हो तो फिर सोचना किस बात का। प्रॉपर्टी खरीदनी है, खुद पढ़ो, खरीद लो। संपत्ति अगर पुरानी होगी तो और ज्यादा फायदेमंद सिद्ध होगी। फिर छठे भाव पर बृहस्पति महाराज की दृष्टि, ये जो है विरोधियों से कार्यक्षेत्र में कुछ परेशानियों का सामना करवा सकती है, पर बहुत ज्यादा कुछ इस समय में ऐसा कहा जाए कि आप पे हावी हो जाएंगे, आपको परेशान कर देंगे, आपको नौकरी से निकलवाने के अंदर सफल हो जाएंगे, तो ये चीज नहीं है। ये कहा जाए कि चींटी है हाथी के कान के अंदर आई है तो कुछ परेशानी तो डालेगी ही डालेगी, तो वो परेशानी है। समय रहते जीत भी जाओगे, उनको अपनी जगह जो है, उनका स्थान जो है वो वापस दिखा भी दोगे। तो ऐसा कोई बहुत बड़ी परेशानी वाली बात नहीं होगी, पर इस बात के लिए फिर भी सावधान रहना होगा कि किसी ना किसी तरीके से इरिटेट करना, फ्रस्ट्रेट करना, आपके काम के अंदर बाधक बनना, वो कोशिशें होती रहेंगी।
ऐसे समय में एक बात का ध्यान रखना है कि खर्च जो आप कर रहे हो उस पर थोड़ा कंट्रोल करना है। चलिए अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो देवगुरु बृहस्पति का गोचर कन्या राशि से नवम भाव में होने जा रहा है। आपके राशि के लिए चतुर्थ भाव यानी कि फोर्थ हाउस, सुख भाव और सप्तम भाव यानी कि व्यवसाय, साझेदारी, वैवाहिक जीवन, इन सभी भावों के स्वामी हैं। नवम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। कई मामलों में आपके लिए बहुत फेवरेबल कहा जाए, ये कहा जाए अनुकूल, ये कहा जाए पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। ऐसे समय में कुछ चुनौतियों का सामना फिर भी करना पड़ेगा। वो क्या है, थोड़ा सुनिए, समझाऊंगा आपको। देवगुरु बृहस्पति का नवम भाव में जाना धर्म कर्म के मामले में आपको और ज्यादा बढ़ाता है। ये कहा जाए कि बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वाला बनाता है। परिवार के साथ में तीर्थ पर जाना इस समय में ज्यादा पसंद करोगे। मंदिर में तीर्थ स्थान के दर्शन करना यह आपको सेटिस्फैक्शन ज्यादा देगा। पैसों का ढेर अगर सामने खड़ा कर दे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब तक ईश्वर का आशीर्वाद ना हो तब तक आपको कुछ अच्छा नहीं लगेगा। तो वो वाली सिचुएशन इस समय में ज्यादा देखने को मिलेगी। बड़ी संपत्ति खरीदने के योग भी इस समय में जरूर बन रहे हैं। बस इतना ही नहीं, आप कोई बढ़िया गाड़ी अगर खरीदने की सोच रहे हो खुद के लिए, परिवार के लिए, तो ये अगर सोच रहे थे तो अब रियलिटी में आ सकते हैं। ये जो सपना था ये रियलिटी बनने वाला है। अगर कोई फॉरेन ट्रैवल का सोच रहे थे तो उसके भी योग इस समय में बन रहे हैं। आप पहले से ही वीजा की तैयारी कर चुके हो तो आपका वीजा इस समय में लग सकता है। हायर एजुकेशन की बात की जाए तो उसके लिए भी ये समय बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। खासतौर पे हायर एजुकेशन के लिए फॉरेन जाना चाहते हो, फॉरेन यूनिवर्सिटी में दाखिला लेना चाहते हो, ऐसे समय में जो भी एफर्ट डालोगे उस एफर्ट का पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। जीवन साथी के साथ में भी इस समय में बॉन्डिंग बेहतर होती नजर आएगी। दोनों साथ मिलकर के इस समय में ट्रैवल प्लान्स बनाओगे और लंबी लंबी यात्राएं करने की कोशिश इस समय में जरूर करोगे। जीवन साथी के माध्यम से इस समय में आपको फायदा भी मिल सकता है। अब यहां पे कुछ संभलने वाली बात कर रहा हूं। किसी गुरु की सेवा करना या उनकी मदद करना, अगर यह मौका मिलता है तो जरूर कीजिएगा। ऐसी स्थिति में बृहस्पति आपकी राशि यानी कि आपके प्रथम भाव पर, आपके तृतीय भाव पर और आपके पंचम भाव पर दृष्टि डालने वाले हैं। तो फर्स्ट हाउस पे जो देवगुरु की दृष्टि होगी उस कारण धर्म के मार्ग पर रहोगे, बुद्धि भ्रमित होने से बचेगी। भले ही एक बार अगर आपने उल्टा सीधा सोच लिया है, करने की कोशिश कर रहे हो, पर बृहस्पति ऐसा करने देंगे नहीं। यानी कि हाथ बांध लिए हैं, दिमाग से सोच रहे हो कुछ तो गलत करूंगा, पर बृहस्पति करने नहीं देंगे।
अब उसकी बदौलत आप कुछ भी करना चाहते हो, यानी कि कहा जाए कि बिल्डिंग भी गिराने की कोशिश करूँ तो बिल्डिंग गिराना भी सही सिद्ध हो जाएगा। कुछ भी गलत करने की कोशिश करता हूँ, अल्टीमेटली जो मेरे लिए सही है, पॉजिटिव है, जिससे मुझे सम्मान मिले, मेरी तरक्की हो, वो काम मेरे हाथों से हो, तो वो इस समय में जरूर देखने को मिलेगा। अब थर्ड हाउस पर यानी कि तीसरे भाव पर दृष्टि पड़ रही है, तो भाई बहनों का सुख प्रदान करेंगे, दोस्तों से भी लाभ मिलेगा। छोटी-छोटी यात्राएँ जो हैं या फिर लंबी यात्राएँ हैं, ये सुख प्रदान करने वाली होंगी, आपका मान सम्मान बढ़ाने वाली होंगी। कुछ बड़े और बहुत इंपॉर्टेंट लोगों से इस समय में आपकी दोस्ती यारी बढ़ना या फिर ये कहना कि एक्वेंटेंस बनना, ये सिलसिला शुरू होने वाला है। आपके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट या ये कहा जाए कि लाइफ टर्निंग इवेंट्स जिन्हें हम कहते हैं, वो अब इस समय में फॉर द पॉजिटिव होते नजर आएँगे। पंचम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि, यह शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम परिणामों के लिए है। कंपटीशन एग्जाम कहा जाए तो वहाँ पे सफल दे देंगे। आपका मन सहज भाव से पढ़ाई में लगने वाला है, कंसंट्रेशन पावर बढ़ाएगा। कोई भी ऐसी फाइट लड़ रहे हो, कंपटीशन एग्जाम लड़ रहे हो या फिर सिविल सर्विसेज का एग्जाम लड़ रहे हो, तो इस समय में आपके लिए फेवरेबल स्थिति ज्यादा है। पर इस चीज को श्योरिटी करने के लिए, यह कहा जाए श्योरली इस बात को कहने के लिए कि हाँ इस बार अगर आप एग्जाम दे रहे हो तो आपका सिलेक्शन पक्का है, तो उसके लिए एक बार कुंडली विश्लेषण करना जरूरी है, क्योंकि अभी हम बात कर रहे हैं राशि पर। आपकी कुंडली क्या कहती है, दूसरे ग्रहों की दृष्टि कहाँ पड़ती है, उसका प्रभाव क्या होता है, ये सभी चीजें देखने के पश्चात ही आपको सही से ये बताया जा सकता है कि क्या इस बार एग्जाम देना आपके लिए प्रॉफिटेबल 100% रहेगा या नहीं रहेगा। अब लंबी दूरी की यात्रा करने की कोशिश जो हम कर रहे हैं वो यहाँ पे सफल होने वाली है। और लाइफ स्टैंडर्ड कहा जाए या ये कहा जाए लाइफ पार्टनर के साथ में, अपने लव इंटरेस्ट के साथ में, अब बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जो भी आप कहो उनको, तो उनके साथ में इस समय में ज्यादा से ज्यादा समय स्पेंड करना, ज्यादा से ज्यादा लंबी यात्राएँ करना, उसके स्कोप आपके लिए खुलने वाले हैं। अब बात करते हैं तुला राशि की। तो देवगुरु बृहस्पति आपकी तुला राशि से अष्टम भाव में यानी कि वृषभ राशि में गोचर करेंगे। राशि के लिए तृतीय भाव और षष्ठ भाव के स्वामी होकर के अकारक ग्रह हैं और शुक्र की राशि में ज्यादा पॉजिटिव नहीं माने जाते। ऊपर से इनका गोचर आपके लिए अशुभ भाव में होने के कारण गोचर आपके लिए सावधानी वाला ज्यादा है। ये संभावनाएँ ऐसी बना रहा है जिसके कारण नुकसान हो, एक्सीडेंट हो, तो इनसे थोड़ा बच करके रहना है। ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आने वाले समय के लिए या ये कहूँ अक्टूबर तक के लिए ये जो बता रहा हूँ आपको ये होकर के रहेगा।
अपनी कोई भी एक्टिविटी है, या ये कहा जाए कि अलग-अलग तरीके से कोई ना कोई काम ट्राई करते रहते हो, तो उस पर थोड़ा कंट्रोल रखना है। आगे बढ़ने के लिए प्रयास जो करते हो वो पूरे तरीके से करते रहो, पर इस बात का ध्यान रखना कि सही जगह पर सही समय पर अगर काम किया जाए तो ही उसका आपको फायदा है। अष्टम भाव में उपस्थित होकर के देवगुरु बृहस्पति आपके भाई बहनों से संबंधों में इस समय में निराशा देने वाले हैं। उनके लिए काम कर दिया, उनसे जब काम चाहते थे, उनसे फेवर चाहते थे तो नहीं मिल पाएगा। अपने वर्क स्पेस में जो आपके साथ में कलीग्स काम करते हैं उनसे विवाद जो है वो इस समय में बहुत बढ़ने वाला है। उनसे कोई आप बात करते हो तो इस बात का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है कि कोई ऐसी बातें भी कह देते हो कि अरे मैं तो टाइम पास के लिए जॉब कर रहा हूं, कुछ समय के अंदर मैं खुद का बिजनेस खड़ा कर दूंगा, मैं तो यहां पे तब तक काम कर रहा हूं जब तक वहां से ऑफर नहीं मिलता, या फिर बॉस तो ऐसा है। ये जो हम बातें नॉर्मली करते हैं, ये बातें इस समय में आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती हैं। भले ही कोशिश कर रहे हैं लेकिन इस दौरान कर्ज बढ़ने की संभावनाएं ज्यादा देखने को मिलेगी। यहां पर कोशिश यही करनी है कि किसी भी तरह के का नया कर्ज आपको नहीं लेना, वरना उसे लंबे समय तक चुकाना पड़ेगा। यह कहा जाए कि एक बार लोन ले लिया, लोन लेने के लिए, इसके बाद में आने वाले साल भर के अंदर लोन उतार दूंगा, तो ये इस समय में पॉसिबिलिटी नहीं होने वाली। आर्थिक रूप से भी ये गोचर जो है ये वीक कहा जाएगा। आर्थिक चुनौतियों का सामना ज्यादा करवाएगा, खर्चों में बढ़ोतरी करेगा, पर एक लाभ इस समय में फिर भी देखने को मिलेगा। धार्मिक रूप से स्पिरिचुअली ये ग्रोथ का समय है। स्पिरिचुअली आपको ग्रोथ देगा। अपनी इंट्यूशन पावर की बात कीजिए, अपनी कनेक्शन की बात कीजिए इष्ट देव के साथ, तो वो इस समय में ज्यादा देखने को मिलेगा। ऐसे समय में इंटरेस्ट जो है धर्म के प्रति, ज्योतिष, ग्रंथ, इन सब पर ज्यादा पड़ने वाला है। ये कहा जाए पठन पाठन का जो काम होता है वो इस समय में आपको ज्यादा सफलता देगा। अब अष्टम भाव से देवगुरु बृहस्पति आपके ट्वेल्थ हाउस पर यानी कि द्वादश भाव पर, आपके सेकंड हाउस द्वितीय भाव पर और चतुर्थ भाव यानी कि फोर्थ हाउस, इन सभी पर दृष्टिपात कर रहे हैं। द्वादश भाव पर जो दृष्टि है इसके कारण आपके बाहर जाने की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। ये कहा जाए ट्रैवल की अगर बात की जाए, फॉरेन ट्रैवल की बात की जाए तो वो इस समय में जरूर बढ़ेंगी, पर काफी खर्च भी होगा। अब लोग कहते हैं कि खर्च कैसे होगा, घूमने जाते हैं तो खर्च होता ही है। सबसे पहले तो हम गिन लेते हैं कि किस तरीके से आपका ट्रैवल हो। लगभग चार छह लाख का आप मान लीजिए, अगर आप लंदन घूमने जा रहे हो 3 से 4 दिन के लिए तो 6 लाख का आपका खर्च बैठेगा। अब पहुंचते ही कुछ ऐसा हो जाए कि छह लाख फाइन में, छह लाख किसी दुर्भावनावश या कोई दुर्घटना हो गई उस कारण से आपको खर्च करना पड़ गया। छह लाख का बजट लेके चल रहे थे, बारह लाख खर्च करके आए हो। खर्च तो बड़ा है। एक था कि खर्च होता ही है ट्रैवल पे, वो तो खर्च मैं मानता हूं, पर उसके अलग से अगर कोई दुर्घटना होने के कारण या किसी प्रॉब्लम के कारण जो खर्च करना पड़े तो वहां पर इसका मतलब समझ में आता है कि अगर कोई यात्रा कर रहे हैं तो उसमें खर्च बढ़ जाएगा, परेशानियां सामने आएंगी, तो वो यहां पे मैं आपको समझा रहा हूं। आपके खर्च इस समय में जो बढ़ने वाले हैं, यहां पर स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का सामना भी करवाएंगे। Stress, heart related problem, diabetes बढ़ा देना, अनकंट्रोल्ड शुगर, ये सभी चीजें देखने को मिल सकती हैं। गले की समस्या भी इस समय में आ सकती है अगर स्मोकिंग करते हो, हुक्का पीते हो या कोई भी तरीके से जो भी आप ये काम करते हो जिससे कि गला इन्वॉल्व होता है, तो इस बात का ध्यान दीजिएगा कि गले से रिलेटेड इस समय में समस्याएं उभर सकती हैं। लीवर से संबंधित समस्याएं भी इस समय में परेशान कर सकती हैं। अब बृहस्पति महाराज की दृष्टि जो है ये द्वितीय भाव पर भी पड़ रही है, तो इसके कारण फिर भी यहां पे एक चीज अच्छी हो जाएगी कि अचानक से धन लाभ हो जाएगा, अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट मिल जाएगा, चाहे कहो शेयर मार्केट, कमोडिटी मार्केट या किसी भी तरीके से, या कोई प्रॉपर्टी अचानक से अपने पाले में आ जाए, डिस्ट्रेस प्रॉपर्टी खरीद ली तो उससे फायदा हो गया। पर वाद विवाद और कोर्ट, ये जो मामले हैं, इन जगहों पर भी आप देखेंगे कि इस जगह पर अगर कोई भी आप फाइट लड़ रहे हो प्रॉपर्टी से रिलेटेड या किसी भी तरीके से पैतृक संपत्ति से रिलेटेड, तो इस समय में यहां से भी आपको पैसा मिल सकता है। तो ये पैसों से रिलेटेड आपके लिए कुछ बेहतर भी करने वाला है ट्रांजिशन। फिर होती है बात जीवन साथी के परिवार की, यानी कि आपका ससुराल पक्ष, यहां से कुछ मदद मिल सकती है, खासतौर पे फाइनेंशियल एड की बात की जाए। पर आपके संबंध जो हैं ये इनके साथ में, यानी कि अपने ससुराल पक्ष के साथ में कटुतापूर्ण भी बढ़ सकते हैं। ऐसा इस कारण कि जो एक बार सपोर्ट दे दिया उसके बाद में उस चीज को गिनाना, उसको बार-बार हर जगह पे जाहिर करना, इस कारण से परेशानियां जो हैं आपके बीच में बढ़ सकती हैं और इसके लिए सावधानी रखनी है। पैसा जेब में है नहीं, उधार ले लिया है, उधार देने वाले के साथ में दुर्व्यवहार करोगे तो जो पास में पैसे नहीं हैं वो कैसे भी करके चुकाने पड़ सकते हैं, तो थोड़ा यहां पे सब्र और मिठास रखनी होगी। जीवन साथी का व्यवहार जो है आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, उनको किस तरीके से समझा करके रखें ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब ये जो टाइम पीरियड है, यानी कि 1 जून से लेकर के 9 अक्टूबर तक का, ये अवधि में आपको पारिवारिक समस्याओं को सुलझाने में ज्यादा समय लगने वाला है। भले ही कितना ही आप काम कर लो, अपने आप को काम में व्यस्त रख लेते हो, लेकिन जो परिवार को लेकर के जिम्मेदारियां हैं वो निभाने के लिए आपको जद्दोजहद करनी ही पड़ेगी, चुनौतियों से जूझना ही पड़ेगा।
कहते हैं ना कि एक ही इंसान है कितनी जगहों पर बैठेगा, काम भी करना है, कमाना भी है, परिवार को घुमाना भी है, पालन, बहुत सारी चीजें हैं। ये कहीं ना कहीं मानसिक रूप से आपको अशांत कर सकती हैं। तो इसके लिए आपको थोड़ा संभल करके अपने लाइफ में बैलेंस बिठा करके चलना होगा। चलिए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए बृहस्पति का गोचर सप्तम भाव में होने वाला है। आपके लिए राशि के स्वामी मंगल के लिए देवगुरु बृहस्पति मित्र की भूमिका निभाते हैं, लेकिन शुक्र की राशि में गोचर करने जा रहे हैं। अब बृहस्पति आपके लिए द्वितीय और पंचम भाव के स्वामी हैं और पंचम के स्वामी होकर के सप्तम भाव में जाकर केंद्र त्रिकोण का संबंध बनाएंगे, जो आपके लिए राजयोग जैसा परिणाम ही प्रदान करने का काम करेंगे। अब देवगुरु बृहस्पति के सप्तम भाव में जाकर के विराजमान होने से व्यापार में वृद्धि के स्पष्ट आपको सिग्नल मिलने वाले हैं, संकेत मिलने वाले हैं। पहले से आपके व्यापार में कुछ अगर समस्याएं चल रही थी तो उनमें कमी आ जाएगी, एक स्थायित्व की प्राप्ति हो जाएगी, एक स्थिरता का भाव आपको देखने को मिलेगा और व्यापार को इस समय में प्रोग्रेस जो आप देना चाहते हो, स्पीड देना चाहते हो, तेजी देना चाहते हो, वो करने के अंदर अब आप सफल हो जाएंगे। अपनी कुछ कैपिटल जो आपके पास में सेव्ड है या फिर आपने जो रेन फंड के लिए रखा है या फिर कोई इमरजेंसी के लिए रखा है, वो व्यापार में लगाना इस समय में जरूर पड़ेगा, जिससे कि व्यापार जो है उसको एक नया डायरेक्शन दे पाओ, उसको और अच्छे से आगे बढ़ा पाओ। कुछ नए और एक्सपीरियंस्ड लोगों से मिलकर के, ये यहां पे आपके लिए लक फैक्टर आ जाएगा कि एक्सपीरियंस्ड लोग और अच्छे लोग दोनों ही आपको प्राप्त होने हैं और उनके साथ में शामिल होकर के आप काम करने की कोशिश कीजिए। व्यापार में उन्नति जो है वो इसी एक प्रॉस्पेक्ट से आपको मिल सकती है। और ऐसी जिसको मैं कहता हूं कि शानदार से जबरदस्त, जबरदस्त से भयंकर, ये वाली जो ग्रोथ है ये आपको देखने को मिल सकती है। अपने संतान से भी सुख की प्राप्ति होगी। प्रेम संबंधों में इस समय में और ज्यादा नजदीकियां देखने को मिलेगी। प्रेम विवाह कहा जाए, लव मैरिज कही जाए, उसके भी योग इस समय में बनेंगे। पर बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए अपने काम के ऊपर आपको ज्यादा ध्यान देना है, उसको किस तरीके से आगे बढ़ाना है, उस पर ज्यादा फोकस करना है। जीवन साथी के साथ में संबंध जो है वो यहां पे बेहतर होंगे और रिश्ता जो है वो खूबसूरत तरीके से आगे बढ़ेगा। आप और आपके जीवन साथी, आप दोनों के ही बीच में आपसी सामंजस्य जिसे कहते हैं वो सुधरेगा। एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव भी जागेगा। यहां इस समय में जो बृहस्पति ग्रह हैं, एकादश भाव आपके प्रथम भाव और आपके तृतीय भाव, इन तीनों पर ही दृष्टिपात करेंगे। तो ऐसे में इसका फायदा और नुकसान क्या है?
व्यवसायिक योजनाएं इस समय में सफल हो जाएंगी। शानदार तरीके, जबरदस्त तरीके से पैसा कमाने का मौका मिलेगा, जिसे हम कहते हैं कि एक नॉर्मल भाषा में अगर आपको कहूं, आपकी भाषा में समझाऊं, हिंदी मिंदी नहीं फॉलो करें तो कूट करके कमाने का मौका ये इस समय में मिल सकता है। दैनिक आमदनी जो है वो बहुत अच्छे से बढ़ जाएगी। आपकी आय जो है उसमें भी आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अपने सीनियर्स जो हो गए उनका इस समय में 110% फोकस और सपोर्ट आपको मिलने वाला है। नौकरी में भी अगर जाओ या ये कहो कि नई नई नौकरी ज्वाइन की है, तो ऐसे में शुरू के अंदर ही जो आपके सीनियर्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपको सपोर्ट करें, फेवर करें, तो ये चीज़ आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा सहायता वाली सिद्ध हो सकती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी सिद्ध हो सकती है। अगर नौकरी में हो तो इस दौरान अच्छी और, और ज़्यादा तनख्वाह वाली नौकरी प्राप्त करना चाहते हो तो वहां पे भी देखोगे जो आपके ही सीनियर्स हैं वो आपकी मदद कर रहे हैं नई जॉब के लिए, या फिर अपने किसी सोर्स से आपको सही जगह पर और ज़्यादा बेहतर पोजीशन में आपको आगे बढ़ा रहे हैं। ये ड्रीम कम ट्रू वाली सिचुएशन लगती है, पर इस चीज़ के होने की संभावनाएं इस समय में ज़्यादा हैं। अब आपकी राशि पर बृहस्पति का प्रभाव एक बैलेंस्ड इंसान जिसे कहें वो बना सकता है। ऐसे समय में बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेटिव और कैलकुलेटिव रिस्क लेने की क्षमता ये आप में देखने को मिलेगी। बिजनेस भी बहुत कैलकुलेटिव रिस्क लेकर के करने वाले बनोगे। जहां पे भी हाथ डालो फायदा तो मिलेगा। अब तीसरे भाव पर जो दृष्टि है ये भाई बहनों से संबंध मजबूत बनाएगी। कार्य क्षेत्र में आपके जो कलीग्स हैं उनका आपको सपोर्ट दिलवाएगी। आपके पराक्रम में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। व्यापार को आगे लेकर के जाने की जो सोच है वो इस समय में सोच से हटकर के हकीकत बन पाएगी। जीवन साथी के भाग्य में भी इस समय में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और उनके कारण आपको लाभ मिल सकता है। यह कहा जाए कि अगर आप पुरुष हैं तो लेडी लक जिसे कहा जाता है, तो लेडी लक की प्राप्ति अगर हो जाए तो मैं कहता हूं कि रंक को राजा बना सकते हैं, वैसा लक आपको इस समय में मिल पाएगा। जब देवगुरु बृहस्पति वक्री अवस्था में जाएंगे, यानी कि 9 अक्टूबर को 2024 में जब वक्री हो जाएंगे, तब स्वास्थ्य को लेकर के कष्ट जो है वो अपने लाइफ पार्टनर का देखने को मिल पाएगा। या ये कहें कि उस समय में जीवन साथी का जो ये कष्ट है इससे परेशान आप ज्यादा रहेंगे। बिजनेस में भी पार्टनरशिप में बातचीत करते समय थोड़ा ज्यादा सावधान रहना होगा। जो मस्ती मजाक चल जाता था, बेढंग की बातें कर लेते थे, वो इस समय में परेशानी क्रिएट कर देगा। फिर बात होती है धनु राशि की। तो देवगुरु बृहस्पति आपकी धनु राशि के लिए स्वामी ग्रह होने के साथ साथ में आपके चतुर्थ भाव के स्वामी भी हैं।
ऐसे समय में आपकी राशि से षष्ठ भाव में होने जा रहे हैं। ये जो गोचर है ये आपके लिए सिक्स्थ हाउस में होगा। यहां बैठ करके देवगुरु बृहस्पति आपके खर्च में बढ़ोतरी करेंगे, आपके स्वास्थ्य को लेकर के समस्याएं इस समय में ज्यादा बढ़ाएंगे और इस दौरान आपके बीमार होने के योग भी ज्यादा है। राशि का स्वामी षष्ठ भाव में जाना कोर्ट या कचहरी के मामलों में आपको व्यस्त रख सकता है। ऐसे किसी मामले में अगर आप पहले से हैं तो इस दौरान आपको और ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है कि कहीं ऐसा ना हो कि अरेस्ट वारंट आपके खिलाफ इस समय में इश्यू हो जाए, तो इससे बहुत संभल करके रहना है। ऐसे समय में जो पैसा है वो भी दोनों हाथों से बहाना पड़ेगा अगर कोर्ट केसेस में इन्वॉल्व हो तो। अगर किसी बैंक से लोन लिया है या लोन लेना चाहते हो, खासतौर पे अभी तो उनकी बात करते हैं जो लोन लेना चाह रहे हैं, तो इस समय में लोन आपको मिल जाएगा। आपकी नौकरी में अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिल जाएगी, अच्छी प्रोबेबिलिटीज इस समय में आपके लिए बन जाएंगी। जो चैलेंजेस आप फेस कर रहे थे उससे भी बड़ी आसानी से आप आगे निकल पाओगे। पर आपको लगातार इस समय में अपने आप को प्रूव करना, बार-बार एक ही काम को दोहराना, बार-बार एक ही सेंटेंस जो है वो दोहराते रहना लोगों के सामने, वो आपको परेशान कर सकता है। विरोधियों से दो कदम आगे आपको सोचना पड़ेगा। ये कहूं, कहीं ना कहीं से कोई ना कोई परिस्थिति बार-बार ऐसी उत्पन्न होगी जो आपको डुबाने वाली हो। बार-बार ऐसी कोई समस्या क्लाइंट के थ्रू हो जहां पे खुद को बार-बार प्रूव करना पड़े मार्केट में, ये इस समय में देखने को मिल सकता है। अब सिक्स्थ हाउस में स्थित होकर के देवगुरु बृहस्पति अपनी पंचम दृष्टि से आपके दशम भाव को, सप्तम दृष्टि से आपके द्वादश भाव को और नवम दृष्टि से आपके द्वितीय भाव को देखेंगे। ऐसे समय में कठिन प्रयासों से आपको सफलता मिलेगी, जद्दोजहद ज्यादा करनी पड़ेगी। किसी भी संपत्ति में हाथ अगर डाल रहे हो तो संभल जाओ। जितनी बड़ी-बड़ी बातें करके आपको प्रॉपर्टी बेची जाएगी, उसके बाद में उतनी ही बड़ी-बड़ी बातें प्रॉपर्टी से निकल करके सामने आएंगी। डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी थी, प्रॉपर्टी के अंदर कोई कमी है, प्रॉपर्टी के पेपर सही नहीं है, प्रॉपर्टी के अंदर कोई परेशानी है, ये अनेकों चीजें जो है ये खरीदने के बाद में सामने आ सकती हैं। इसके कारण आपको और ज्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। इस गोचर काल में आपकी माताजी का स्वास्थ्य भी नेगेटिवली इफेक्ट होने वाला है। उनके स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए बराबर अगर जरूरत पड़े तो किसी डॉक्टर के लेकर के जाना, उनकी रेगुलर चेकअप्स करवाना, उसके ऊपर आपको ध्यान देना होगा। फिर इस समय में अगर हम बात करते हैं धार्मिक यात्राओं की, तो इसके योग भी बन रहे हैं। तीर्थ स्थल की यात्रा हो, कोई लंबी यात्रा हो, वो इस समय में करने का मौका अवश्य मिलेगा। खासतौर पे तीर्थ स्थल हो गए, धार्मिक स्थल हो गए, उनकी तरफ। अब द्वादश भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि ये खर्च को बढ़ाने वाली है। ऐसे समय में खर्चीला इंसान बना देगी।
धन को अलग-अलग कामों में खर्च करने वाला, अनएक्सपेक्टेड खर्चे सामने लाने वाला, वो इस समय में आपको देखने को मिल सकता है। पर अच्छे काम भी होंगे जिन पर ध्यान देना होगा। कठिन चुनौतियों के बाद में आप पैसा जो कमा रहे हैं वो संजो करके रखने के चांसेस, प्रोबेबिलिटी इस समय में जरूर देखने को मिलेगी। पर इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूं, बड़ी ही जरूरी है, अपनी वाणी पर, अपनी जुबान पर कंट्रोल रखना है। उल्टा सीधा बोल देना, कुछ भी जो मन में आता है सामने वाले को बोल देना, ऐसा करने से ना चाहते हुए भी खुद के लिए विरोधी उत्पन्न कर बैठोगे। कहते हैं ना कि बैठे बैठे के अंदर दुश्मन बन जाते हैं, वो इस समय में देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए देवगुरु बृहस्पति तृतीय और द्वादश भाव के स्वामी होकर के कारक ग्रह बन जाते हैं। वर्तमान गोचर में आपके पंचम भाव में प्रवेश करेंगे। वर्तमान समय में ये पंचम भाव में उदय होंगे। देवगुरु बृहस्पति के इस उदित होने के कारण ये परिणाम स्वरूप आपको शिक्षा में उत्तम परिणाम प्राप्त होंगे। अंदर सही विचारों का जन्म होगा। ये कहें पॉजिटिव थिंकिंग जो है वो इस समय में आपको देखने को मिलेगी। धर्म कर्म कहें, आध्यात्म का काम कहें, चिंतन कहें, मनन कहें, सामाजिक रूप से उत्तम विचारों का जन्म ये आपके अंदर देखने को मिलेगा। आपको अपने किए हुए गलत कार्यों से गलानी भी होगी और आप उसका पश्चाताप किसी ना किसी तरीके से करते जरूर नजर आएंगे। ये कहें कि खुद पश्चाताप करना पसंद करेंगे। खुद को पनिश कर लेता हूं, खुद किसी तरीके से कुछ ऐसा काम कर लेता हूं जो मैंने गलत किया है, उसको किसी तरह सुधार पाऊं, ये इस समय में देखने को मिल पाएगा। आपके मन, मस्तिष्क और ज्ञान का विस्तार इस समय में होगा। अच्छे लोगों से आपकी बातचीत बढ़ेगी और उनसे आपको लाभ भी कमाने का मौका जरूर मिलेगा। संतान की बात की जाए तो संतान से सुख की प्राप्ति हो, संतान आज्ञाकारी बने, उनसे आपको सुख कुछ ऐसा प्राप्त हो जिससे कि पर, पूरे परिवार का नाम हो जाए, वो इस समय में देखने को मिलेगा। अब देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर से यदि आप विवाहित जातक हैं तो संतान प्राप्ति का सुखद समाचार मिल सकता है। संतान प्राप्ति की इच्छा पूरी हो सकती है। अगर रिलेशनशिप में है तो ये गोचर आपके लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव इफेक्ट, ये कहें कि पॉजिटिव रिजल्ट्स लेकर के आने वाला है। आपके रिश्ते को ये मैच्योर बनाने वाला है। जो एक ये कहा जाता है कि जब शादी के रिश्ते में नहीं होते, इनफॉर्मल रिलेशंस कहें, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का रिलेशन कहें, तो वो सीरियसनेस उस रिलेशनशिप में नहीं होती, वो मैच्योरिटी नहीं होती, वो बातें जो है जिसके अंदर एक दूसरे के लिए लाइफ लॉन्ग आप गोल्स बनाते हैं वो नहीं होती। तो वो इस समय में फाइनली देखने को मिलेगी। इस रिश्ते को लेकर के आगे बढ़ने के चांसेस ज्यादा होंगे।
फिर बात करते हैं नवम भाव, आपके एकादश भाव और फर्स्ट हाउस यानी कि राशि भाव, यहां पर दृष्टिपात करेंगे। अब बृहस्पति के इस उदय होने के कारण लंबी यात्राओं के योग बनेंगे। शिक्षा के लिए लंबी लंबी यात्राएं आप करेंगे। फॉरेन एजुकेशन की प्राप्ति इस समय में कहें या ये कहें कि कोई कोर्स के लिए वहां पे जाना, कोई रिसर्च के लिए वहां पे जाने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ऐसे समय में आपकी आमदनी में शानदार बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। हो सकता है कि आपकी नौकरी में इस समय में कोई पॉजिटिव बदलाव देखने को मिले। एक वेल पेइंग जॉब से हायर पेइंग जॉब की तरफ आप आगे बढ़ते नजर आए। यहीं पे मन में सही विचार भी आएंगे, पॉजिटिव थिंकिंग आपको टेक ओवर करेगी, सही निर्णय लेते हुए नजर आएंगे। आपको इन सभी से आपके जो रुके हुए काम थे वो अब बनने शुरू कर सकते हैं। ट्रैक पे वापस काम का आ जाना ये देखने को मिल सकता है। पर कोलेस्ट्रॉल, ये कहें कि बैड कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो बहुत ज्यादा हाई हो सकता है, उससे बचने की कोशिश आपको करनी होगी। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए बृहस्पति द्वितीय और एकादश भाव के स्वामी होकर के धन भावों के स्वामी बनते हैं। आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुंडली में इनकी स्थिति जो है ये आपकी आर्थिक स्थिरता के लिए इंपॉर्टेंट है। वर्तमान गोचर में देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि से चतुर्थ भाव में गोचर किए, अब उदय हुए तो वृषभ राशि में गुरु का ये उदय होना आपके लिए मध्यम रूप से बहुत प्रॉफिटेबल सिद्ध हो सकता है। अपने धन का प्रयाग अपने घर की साज सज्जा में, घर की आवश्यकताओं को पूरा करने में, अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने में, अपने माता जी के स्वास्थ्य पर यह देखने को मिल सकता है। बृहस्पति यहां स्थित होकर के अपनी पंचम दृष्टि से आपके अष्टम भाव को, सप्तम दृष्टि से दशम भाव को और नवम दृष्टि से द्वादश भाव को देखने वाले हैं। अब बृहस्पति के इस अष्टम भाव पर प्रभाव से पैतृक संपत्ति प्राप्त होगी। वहीं अचानक से इस समय में अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट्स कहे जाएं, धन लाभ कहा जाए, वो देखने को मिल सकता है, जिससे सुख की अनुभूति होगी। कोई पुरानी संपत्ति या तो फिर ये कहा जाए पूर्वजों की जो संपत्ति है वो इस समय में मिल सकती है। इससे बहुत प्रसन्नता भी होगी। धर्म कर्म के कामों में भी आपको मान सम्मान और यश की प्राप्ति होगी। आर्थिक विकास भी होगा। आपको अपने कैरियर पर ज्यादा ध्यान देने से इस समय में पॉजिटिविटी देखने को मिल जाएगी। ये कहें कि अपने कैरियर के ऊपर अगर ज्यादा फोकस करोगे तो जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उससे बच जाओगे। आपको सर्वे सर्वा समझने से बचना होगा, यानी कि सब कुछ हूं वो मैं ही हूं, सब कुछ सारे काम मुझे आते हैं, हर चीज मैं ही कर देता हूं, बॉस का राइट हैंड मैं हूं। ये जो है कोशिश, इससे बचना है। वरना जिसे हम कहते हैं दिहाड़ी का मजदूर बना देते हैं, गधा बना देते हैं, दिन भर काम करवाते हैं, रगड़ देते हैं, वो इंसान बन जाओगे।
फिर द्वादश भाव पर बृहस्पति की दृष्टि होने के कारण खर्चों के योग भी बनेंगे, पर यह अच्छी बात है कि खर्च अच्छी दिशा में होंगे। इनसे आपको थोड़ी परेशानी जरूर एक बार में होगी, पर खर्चों पर कंट्रोल जो है वो रख करके समस्याओं से बाहर आप अवश्य निकल जाओगे। ये जो खर्चे हैं ये घर की सुख सुविधाओं पर आपके ही प्रॉफिट के लिए होने वाले हैं, पर हेल्थ पर थोड़ा ध्यान देना ही होगा। अब बात करते हैं लास्ट राशि, अंतिम राशि मीन राशि की। तो देवगुरु बृहस्पति मीन राशि के स्वामी हैं, आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ग्रह बन जाते हैं। आपकी राशि के लिए स्वामी होने के साथ साथ में ये आपके कर्म भाव यानी कि दशम भाव के स्वामी भी हैं। वर्तमान गोचर के दौरान ये आपकी राशि से थर्ड हाउस में प्रवेश करेंगे। अब तीसरे भाव में बृहस्पति का विराजमान होना आपके अंदर आलस्य बढ़ा देगा, कामों को कल पर टालने वाला इंसान बना देगा और महत्वपूर्ण मौके आपके हाथ से फिसल सकते हैं। ऐसे इसलिए कह रहा हूं कि थोड़ा सतर्क रहना जरूरी होगा, थोड़ा एक्टिव अपने आप को रखना जरूरी होगा। किसी भी मौके को हाथ से जाने से बचाने की कोशिश आपको पूरी करनी होगी। मेहनत करने पर ध्यान देने से सफलता मिल सकती है। दोस्त जो है उन्हों का साथ जो है वो फायदेमंद ज्यादा सिद्ध होगा। वहीं पे बिजनेस में आपकी मदद आपके दोस्त ज्यादा करेंगे, चाहे फाइनेंशियली कही जाए। मित्रों के सहयोग से वैवाहिक जीवन में भी जो समस्याएं आ रही थी उनसे दूरी हो जाएगी, या ये कहें कि उनके साथ और समर्थन के कारण, उनके समझाने के कारण जो परेशानियां थी उससे राहत मिल जाएगी। छोटी यात्राएं भी होंगी और खास तौर पर ऐसे समय में जो आपके भाई बहन हैं उनका पूरी तरीके से आपको साथ मिल जाएगा। अपनी किसी भी इंटरेस्टेड फील्ड है, पैशन है, तो उसको इस समय में ज्यादा फोकस कीजिए, उसको ज्यादा मोटिवेट कीजिए। आप अपनी किसी भी रुचि को महत्व अगर देते हैं तो उसे निखारने पर ज्यादा ध्यान दीजिए, अपने पैशन को बेहतर बनाइए। स्पोर्ट्स खेलते हैं तो स्पोर्ट्स में ज्यादा ध्यान दीजिए कि किसी भी तरीके से बेहतर खेलना शुरू कर सकता हूं। पड़ोसियों से भी इस समय में संबंध जो है वो सुधर जाएंगे, रिश्तेदारों में आना जाना बढ़ जाएगा। सप्तम भाव पर बृहस्पति की दृष्टि होने के कारण वैवाहिक जीवन में जो समस्याएं चली आ रही थी वो अपने आप खत्म हो सकती हैं। कोई बिजनेस अगर आप करते हैं या व्यवसाय में अगर आप और ज्यादा बढ़ोतरी का कोशिश कर रहे हैं, अपने प्रॉफिट्स को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, डाइवर्सिफिकेशन की कोशिश कर रहे हैं, तो वो इस समय में सफल जरूर होंगी। ऐसे समय में बिजनेस नए विचारों के साथ में आपको और ज्यादा प्रॉफिट्स देने वाला बन सकता है। नई टेक्नोलॉजी को अगर आप इन्वॉल्व करते हो तो ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा और बड़े इंपॉर्टेंट लोग जो हैं उनका सहयोग आपको अपने व्यापार में देखने को मिल सकता है, जिसके कारण अपने आप ही काम बन पड़े। ये कहा जाए कि पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस हो, कोई बड़े इन्वेस्टर का इन्फ्लुएंस हो, उसके कारण आपका काम बड़ी आसानी से बन सकता है। अब बृहस्पति की सप्तम दृष्टि नवम भाव पर होने से आप दान, धर्म, पुण्य और अच्छे काम करना ज्यादा पसंद करोगे। मंदिर हो, तीर्थ स्थल हो, इस पे जाना ज्यादा पसंद करोगे। श्रम दान जिसे कहा जाता है वो मंदिर में, तीर्थ स्थानों में देने की कोशिश करोगे। देव दर्शन से शांति और सुकून का एहसास प्राप्त होगा और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ में तीर्थ यात्रा करने के इस समय में योग आपके लिए बनेंगे। छोटी दूरी की अगर यात्रा भी करनी हो तो वो भी आप आराम से कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एकादश भाव पर बृहस्पति की दृष्टि के कारण आर्थिक रूप से यहां पे जो प्रयास करने से अच्छा लाभ आपको मिल पाएगा। धन लाभ के लिए जो भी आप काम करने वाले हो, कोई हाथ हिलाने का काम करो तो उससे आपको यहां पे प्रॉफिट जरूर देखने को मिलेगा। खाली बैठे रहने से यह कहूंगा कि जो स्थिति पॉजिटिव बन रही थी तो वो भी आपके लिए कारगर नहीं हो पाएगी। ऐसे समय में जो आलस आलस को त्याग करके ही आगे बढ़ना होगा, जरूरी है, क्योंकि मैं यहां पे ये कह रहा हूं छोटी सी भी एफर्ट करोगे तो छोटी सी एफर्ट से भी आपको बहुत अच्छा परिणाम देखने को मिल सकता है। अब यह हो गया मेष से लेकर के मीन तक का राशिफल। पर, पर अब जरूरी है उपायों को समझना। बेहतर को बेहतरीन, बेहतरीन को जबरदस्त, जबरदस्त को शानदार बनाना कैसे संभव है? उपाय से। तो बृहस्पति ग्रह की शांति करने के लिए कुछ उपाय हैं जो मैं आपको बता रहा हूं, बड़ी ध्यान से सुनिएगा क्योंकि फायदा आपका है। और अगर अभी तक आपने राशिफल देख लिया है, समझ लिया है और इससे आपको आगे आने वाले कल के लिए कोई प्लानिंग करने का मौका मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए अब उपायों की बात करते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहला उपाय, आप पुखराज पहन सकते हैं और पुखराज के अभाव में सुनहला पहन सकते हैं। दूसरा उपाय, गुरुवार के दिन गाय को गुड़ और केला खिला सकते हैं। गुड़, केला, चने, इनका दान या तो फिर इनकी दाल बना करके दान कर सकते हैं, पीली वस्तुओं का दान कर सकते हैं। तीसरा उपाय, अपने पास पीला रुमाल रखना शुरू कर दें। चाहे इस तरीके से अगर आपके पास में पीला रुमाल पॉकेट स्क्वायर है तो ये रखना शुरू कर दीजिए। कोई पीले वस्त्र का टुकड़ा हो, स्क्वायर टुकड़ा काट करके वो अपने पास में रख लीजिए। छोटा सा उपाय, असरदार उपाय है। चौथा उपाय, गुरु ग्रह का पिरामिड या तो फिर नवग्रह पिरामिड अपने बेडरूम में जिस तरफ आप सोते हैं उस तरफ रखना शुरू कर दीजिए। पांचवा उपाय, पारद विष्णु प्रतिमा घर की पूजा में आपको स्थापित करनी होगी और उसका अभिषेक करना होगा हर रोज। छठा उपाय, बृहस्पति के यंत्र का पेंडल या तो फिर सुनहला उसमें जड़वा करके आप पहन सकते हैं, तो यह आपके लिए बहुत ज्यादा शुभ साबित होगा।
सातवां उपाय, बृहस्पति ग्रह के यंत्र की अंगूठी, ये बनवा करके गुरुवार को आप पहन सकते हैं, ये भी काफी शुभ है। आठवां उपाय, दस अवतार विष्णु कवच धारण करना या फिर लक्ष्मी नारायण कवच धारण करना, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा पॉजिटिव सिद्ध होगा। और उसी के पश्चात दो मंत्र बता रहा हूं, ब्रह्म बृहस्पतये नमः, ये एकाक्षरी बीज मंत्र है, इसका 108 बार उच्चारण कर सकते हैं हर रोज, तो यह आपके लिए शुभ है। तो वहीं पे बीज मंत्र वो है ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, इसका आप जाप कर सकते हैं, तो यह भी आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। इसी के साथ में आज के एपिसोड के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, फैमिली के साथ में शेयर भी करना है। कोशिश यही है कि आने वाले कल को लेकर के आपको पहले सावधान कर सकूं। अगर बेहतर है तो बेहतरीन कैसे बनाया जा सकता है, खराब है तो किस तरीके से खराबी से बाहर आया जा सकता है, अपने आप को और अपने परिवार को सावधान रखा जा सकता है, उसके लिए ये प्रयास लगातार किए जा रहा हूं। आशा यही करता हूं कि ये प्रयास से आपका कुछ भला हो रहा होगा, आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव अवश्य ही आ रहे होंगे। और ऐसी उद्देश्य के साथ में ये एपिसोड मैं और मेरी टीम बड़ी ही मेहनत से हर रोज आपके लिए बनाते हैं। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।